हमारे पास लगा हुआ ये एयरटेल का वाईफाई वन जी वाला ये प्लान है हमारे पास। प्लान पता कर लेना कि इसका रेट क्या है, आपको पता लग जाएगा कितने का है। आपके पास कोई भी प्लान हो सकता है, फोर नाइनटी नाइन या फिर उससे ऊपर वाला है, कोई भी हो ए टू जेड। प्रॉब्लम पता कहाँ पे आती है? प्रॉब्लम यहाँ पर आती है जब हम कहीं जा रहे होते हैं, एक दो महीने के लिए बाहर जा रहे होते हैं, और ऐसे में एक दो महीने तक का जो बिल है वो भी जनरेट होता है और वो हमें पे करना पड़ता है। तो एयरटेल के अंदर एक चीज मुझे खास लगती है कि अगर आप यूज नहीं कर रहे हैं तो आपको उसका बिल नहीं देना पड़ेगा। कैसे नहीं देना पड़ेगा? एयरटेल के अंदर एक ऑप्शन होता है Safe Custody, इसको ऑन करना पड़ता है। यहाँ पर आपको 150 चार्जेस देने पड़ते हैं, 150 प्लस जीएसटी पर मंथ आपको देना पड़ेगा। अब आप जितने महीने के लिए बाहर जा रहे हैं उतना आपको पे करना पड़ेगा। Safe Custody में आप रख सकते हैं, एक महीने, दो महीने, तीन महीने, तीन महीने तक का मैक्सिमम टाइम होता है। एक बार आप Safe Custody को ऑन करेंगे वो तीन महीने तक चल सकता है। उसी हिसाब से आपका बिल आ जाएगा डेढ़ सौ रुपए per month plus GST. Plan आपका कोई भी हो ए टू जेड। अब जैसे मेरा है वन जीबीपीएस वाला तो चार हजार रुपए का प्लान है। अब ऐसे में अगर मैं एक महीने के लिए, दो महीने के लिए बाहर जा रहा हूँ तो मेरा वो बिल जनरेट हो रहा है, हमने यूज नहीं किया बट उसका हमें बिल पे करना पड़ेगा। एक महीना नहीं यूज किया चार हजार रुपए पे करने पड़ेंगे, बट यहाँ पर इसको ऑन करके डेढ़ सौ रुपए प्लस जीएसटी मुझे पे करना पड़ेगा। चलिए आपको दिखाता हूँ कि कहाँ पर ऑप्शन मिलता है और इसको कैसे ऑन करते हैं। आपके बहुत ज्यादा काम आ सकता है। आपके घर में अगर वाईफाई लगा हुआ है, आपके ऑफिस में लगा हुआ है, आप कहीं जा रहे हैं महीने दो महीने के लिए, तो आप उसको Safe Custody में डाल के जाइए, आपका बिल रिड्यूस हो जाएगा काफी ज्यादा, आपको पूरा अमाउंट पे नहीं करना पड़ेगा। चलिए बढ़ते हैं फटाफट। आपको अपने फोन के अंदर एयरटेल thanks app download कर लेना है प्ले स्टोर से और उसी सेम मोबाइल नंबर से लॉगिन कर लेना है जो मोबाइल नंबर आपकी वाईफाई के साथ में रजिस्टर्ड है। ऐप का इंटरफेस फर्स्ट टाइम आपको कुछ इस तरह देखने को मिलेगा। यहाँ पर सबसे नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा मैनेज का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं ऊपर के साइड में आपका वाईफाई कनेक्शन आ जाएगा, ऊपर लिखा हुआ है वाईफाई, यहीं पर आपको क्लिक करना है। एंड अभी देख सकते हैं ये मेरा दूसरा प्लान है, थ्री नाइनटी नाइन वाला प्लान है, थर्टी एम बी पी एस की स्पीड है, अनलिमिटेड डेटा है एंड अनलिमिटेड कॉलिंग है। थर्टी एम बी पी एस वाला प्लान है, ये मेरा दूसरा वाईफाई है। Safe Custody ऑन करके दिखाता हूँ। यहाँ पर आने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा पॉज प्लान, ठीक है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर देख सकते हैं pause your connection while you are away, नीचे ऑप्शन मिल जाएगा आपको Safe Custody का, इसको आपको ऑन करना है। अभी ये बता रहा है are you sure you want to activate safe custody, तो जी हाँ बिल्कुल हम श्योर हैं। और यहाँ पर ये भी बता रहा है कि कितना चार्ज लगने वाला है। पहले वन फिफ्टी लगता था बट अभी टू हंड्रेड हो चुका है प्रॉपर। प्रीपेड प्लान वगैरह बढ़े हैं तो पोस्टपेड भी बढ़े, उसके बाद यहाँ पर भी चार्ज बढ़ा दिया गया है। Your rental charge will be stop and you will be charge two hundred plus GST per month while you are on safe custody. तो चलिए कोई ना, पचास रुपये ज़्यादा देने पड़ रहे हैं, कोई बात नहीं। एक्टिवेट के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पर, your order was submitted successfully, और ये बता रहे हैं कि दो घंटे के अंदर ये रिफ्लेक्ट करना चालू कर देगा। आपका दो घंटे के अंदर अंदर वाईफाई जो है वो प्रॉपर बंद हो जाएगा, नेट उसका बंद हो जाएगा, उसके बाद आप यूज़ नहीं कर पाएंगे जब तक इसको ऑफ नहीं करेंगे। हम यहाँ से ओके कर देंगे, बस हमारा Safe Custody ऑन हो चुका है। अब आपका बिल आएगा नहीं प्रॉपर, जो भी आपका प्लान होगा टू हंड्रेड प्लस जीएसटी आएगा, वो भी प्लान हो ए टू जेड। अभी हमारा मॉडम प्रॉपर बंद हो चुका है, पावर आ रहा है एंड लाइन वन चल रहा है, लाइन टू चल रहा है, बाकी इंटरनेट गायब हो चुका है, प्रॉपर बंद हो चुका है। पहले हमने दिखाया था आपको चालू था सब कुछ, बट अभी बंद हो चुका है। अभी देख सकते हैं कुछ इस तरीके का एक ईमेल भी आ जाएगा आपको, आपकी रिक्वेस्ट ले ली गई है और जो आपका नंबर या वाईफाई जो है वो locker facility has been activated फलाना धमाका ये सारा कुछ लिखा हुआ है, इतने बजे से स्टार्ट हुआ है। तो अगर आपके पास एयरटेल का वाईफाई लगा हुआ है तो कुछ इस तरीके से आप Safe Custody को ऑन कर सकते हैं और आप जो यूज नहीं कर रहे हैं एक दो महीने का उसका बिल देने से बच सकते हैं। जाइए फटाफट ऑन कीजिए अगर आपको करना है तो। और ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लेना लाइक एंड चैनल को लेना सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो के साथ में, तो बी सेवन बी हेल्थ।